दोस्तों नमस्कार, Ricky Chadha Astrohealer channel से। अब जब भी किसी ज्योतिष के पास जाते हैं, किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, आपने एक एक धारणा है कि आठवां घर एक बुरा घर है, जिसे हम दुस्ताना घर भी कहते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है कि ये एक ऐसा घर है जिससे आप किस क्षेत्र में काम करेंगे, आपका करियर क्या होगा, आपका प्रोफेशन क्या होगा, इसके बारे में विचार किया जा सकता है। क्यों? देखिए, आठवां घर, दसवां घर जो प्रोफेशन का है, कर्म का है, उससे वो ग्यारहवां है। और एक कॉन्सेप्ट है जिसे हम कहते हैं भावत भवम, उसके मुताबिक ग्यारहवां घर बताता है कि आपको कहां से लाभ होगा। तो ये दसवें घर का लाभ है, यानी कि जहां पे आप कर्म करोगे आपको लाभ कहां से प्राप्त होगा। इस बात को अगर आपको समझना है, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो समझते हैं कि दसवां घर कर्म का तो है, लेकिन कर्म करने के बाद में हमें लाभ कहां से होगा। अब आपको समझाने के लिए मेरे पास और कोई उदाहरण समझ में नहीं आया, तो मैंने कहा चलो सबसे अच्छा उदाहरण दे देता हूं, क्योंकि वो सबके चहीते हैं और सबसे अच्छा उदाहरण अगर दिया जा सकता है तो अमिताभ बच्चन का दिया जा सकता है। अब ऊपर एक चार्ट देखिए, ये अमिताभ बच्चन का चार्ट है, कुंडली है उनकी। आप देखिए वहां पे कुंडली में नीचे की तरफ राइट हैंड साइड पे छह नंबर लिखा है, जो छह नंबर लिखा है ये छठी राशि है, लेकिन आठवां घर है। उस घर में आप पाएंगे वहां पर मंगल है, बुध है, सूर्य है और शुक्र है, चार ग्रह वहां बैठे हैं। आठवें घर में बुध अपनी ही राशि में ऊंच के होकर के बैठे हैं और साथ में शुक्र जो उसी घर में नीच के होते हैं, और इसी वजह से इसे हम एक नीच भंग योग कहते हैं। ये एक ये एक तरीके का राजयोग है। और क्योंकि ऊंच के जो ग्रह हैं बुध, वो क्या बताते हैं? आप अपनी किस्मत, अपनी अपने करियर, अपने प्रोफेशन को कहाँ से अर्जित करेंगे? कम्युनिकेशन, बात। आपको पता है अमिताभ बच्चन को हम डायलॉग डिलीवरी से ही जानते हैं, उनका पूरा करियर कम्युनिकेशन से ही हुआ है। इसी वजह से अमिताभ बच्चन ने अपना करियर शुरू कहाँ से किया था? बॉलीवुड में आने से पहले वो रेडियो स्टेशन पे थे। रेडियो स्टेशन पे वो रहे, काम किया, उसके बाद में वो फिल्म इंडस्ट्री में आए और फिर फिल्म इंडस्ट्री में आज तक अगर उनका नाम है तो सिर्फ इसलिए कि उनकी डायलॉग, बात करने का तरीका सबको प्रभावित करता है। मंगल और सूर्य आठवें घर में जो दो ग्रह और साथ में बैठे हैं वो बता रहे हैं दोनों के दोनों अग्नि तत्व तत्व के ग्रह हैं, जिसको हम फायरी कहते हैं। इसीलिए अमिताभ बच्चन को जो छवि मिली वो क्या मिली? एंग्री यंग मैन। ठीक है। आठवां घर क्योंकि कन्या राशि है और कन्या राशि जो है वो पृथ्वी तत्व की राशि है जिसे हम फिक्स्ड कहते हैं। इसी वजह से उनका करियर बहुत लंबा चल रहा है। आठवें घर में चार ऐसे ग्रह बैठे हुए हैं जिनके वजह से, हाँ ये भी बात सही है कि जिंदगी में बहुत सी दुर्घट दुर्घटनाओं का सामना किया उन्होंने, आप सभी जानते हैं। अब अगर आपको अपना करियर देखना है, आठवें घर को कभी भी नज़रअंदाज मत करना। वही बताएगा कि आपके कर्म से या आपके करियर से आपको कहाँ पर लाभ होगा और क्या लाभ आपको मिलने जा रहा है। वो ग्रह या उस राशि का जो स्वामी है वो बताएगा कि आपका करियर क्या है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे एक लाइक they दीजिए दे दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए और अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।